समाजवादी पायटी के राष्टी अध्यक्ष एवंपूर मुखमंत्री अखलिस यादव सहर के केपी मैदान कॉलेज में पायटी की पूर विधायक विजमा यादव के सुपुत्री के साधी समारों में सामिल हुए इस मौके पर मेडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि इस देश और प्रदेश के नौजवान बेरोजगारी की मार जेल रहे हैं तो वहीं रोजगारी के लिए दरदर ठोकरे खा रहे हैं और दूसरी तरफ अपनी जमीन की कीमत मांगने पर प्रदेश के किसान पुलिस की मार ख रहे हैं अखले से अदम ने कहा कि मुखोटों के बल पर बनी दिल्ली और लखनों की भाज़ापा सरकारें सपा सरकार में हुए कार्जों का मुखोटा बदल रही हैं उन्होंने छात्रों के अधिकारों की पुर्चुर बकालत करते हुए कहा कि जिस सरकार में उठते बैठत छात्रों पर लाठी बरताई जाए उस देश का मिजाज और उस देश का निजाम कैसे बदल सकता है। इसके पूर्ब वमरॉली हवाई अड़े पर उनके पहुंचने पर सपा के नेताओं और एवम कारकरताओं ने पुष्प भेंट कर उनका जोड़दार स्वागत किया। काफले के साथ सपा के राष्टी अध्यक्स दोफेर बारा बचकर तीस मिनट पर केपी कॉलेज के विशाल मैदान में पहुंचकर पूर बिदायक बिदमा यादब की पुत्री के बेवाहिक कारकरम में शामिल होकर बर बदू को आशिरबाद दिया। एवम पार्टी के नेता राम सुमेर पाल तता मीरा निशाथ के हाँ पूर्ब में संपन हुए बेवाहिक कारकरम की बधाई दी। केपी मेदान में कुछ देज रुकर मीडिया एवम पार्टी कारकरताओं से बार्टा करने के उपरांत युवाजन सभा के पूर्ब जलाद्यक संजीव यादब के निवास पर जाकर उनका होसला बढ़ाया। उसके बाद काफला सायथ बमौरी हवायड़े पहुँचकर बायू यान से लखनो के लिए रवाना हो गए। इस मौगे पर किशन मूर्टी सिंग सायद इफ्तिखार हुसेन के सिरिवास तब बरिष्ट नेता नरेन सिंग सायथ सेंकनो कारकरता मौजूद रहे। इस लीडर्स हों शिक्षा के शेत में दी हैं मेडिकल के शेत में दी हैं उसका राजनेती करण और अपने स्वार्थ में क्या कैसे लाब पहुंच सकता है उस रास्ते पर बीजेपी सरस्था को भी खराब कर रही है। अबी 2022 बहुत दूर है और नजाने कितने मुखमंतिरी पद्गे लोग आएंगे तब तकॉरे आपको तो सवाल ये पूछना चाहिए कि उत्तपडेश के मुख्यमंत्री उत्तपडेश के उपमुख्यमंत्री जी के बारे में क्या कह रहे हैं और उपमुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री जी के बारे में क्या कह रहे हैं ये पहली बार ऐसा हो रहा होगा कि जिन मुख्यमंत्री ने उप मुख्यमंत्री की कुर्सी छिन ली थी और आज उनका काम रोका जा रहा है हमारी संख्या तो दो है गवर्नर हमें तो नहीं बुलाएंगे सरकार बनाने के लिए और मुझे लगता है कि बहुत जल्दी महाराश में सरकार कोई ने कोई गड़बंदन के रूप में सरकार दिखाई देगी आपको सवाल पूछने जीए दूसरे कि बहुत गड़बंदन के लूप क्यों नहीं हुआ आप बताईए गड़बंदन के लूप सड़कें हो गएं क्या क्या नौजमानों को नौखरी रोजगार के अफसर बढ़ गए आज यो संकट है आर्थिक संकट है बताओ बैंकें डूप रही है इलावाद नाम से जो बैंक थी वो बैंक की खतम कर दी क्या इलावाद बैंक से की नाम रहेगा ऐसी आर्थिक मंदी आई है नौखरी रोजगार वेपार तो है नहीं जो एकलौती आपकी प्रतिस्टा थी एक सम्मान मिलता था कि इलावाद नाम से बैंक है बताओ बीजेपी के लोगों ने उसे भी डुबा दिया नीज बेके के लिए इलावाद प्रियाग राज से सुने लिया अदब की रिपोर्ट